जै स्री कृष्णा आज रभीवार की दिन आईए सुनते हैं भगवान सुर्यदेव और भोले नात की यह कथा भगवान सीव भोले नात हैं उनकी सरण में जो जाता है उसकी वे रच्छा करते हैं उसकी पुकार सुनते हैं वे आसानी से भगतों की पुकार सुन प्रसन हो जाते हैं और उनकी मनो कामनाएं पूर करते हैं ऐसे ही एक असुर माली और सुमाली अपनी पुकार लेकर महादेव की सरण में पहुच गए फिर ऐसा हुआ कि किसी ने कभी परिकल्पना भी नहीं की थी भगमान सीव के क्रोध का सिकार सुर्य देव को होना पड़ा भगमान सीव ने अपने सस्त्रति सुर से शुर्य देव पर प्रहार कर दिया था जिससे पूरी श्रिष्टी अंधकार में हो गए थी क्या थी ओ घटना आये जानते हैं उसके बारे में ब्रह्म वैवर्त पुरार के अंसार असुरमाली और सुमाली को गंभी सारिरिक पीडा थी शुर्य देव की अवहेलना के कारर वे इससे मुक्ती नहीं पा रहे थे उन दोनोंने भगवान सीव के सरण में जाने का निश्य किया उन दोनोंने भगवान सीव के समझ अपनी पीडा व्यक्त की और नठीक होने का कारर शुर्य देव की अवहेलना को बताया अशुर्माली और सुमाली की ब्यथा सुनकर भगवान सीव ब्याकुल हो उठे इसके परिडाम स्वरू उनको क्रोधा गया उन्होंने ततकाल त्रिसूल से शुर्य देव पर प्रहार कर दिया भगवान सीव के वार को कौन सहन कर सकता था त्रिसूल के वार से शुर्य देव अचेत होकर अपने रत से नीचे गिर गए और पूरी स्रिष्टी अंधकार मैं हो गए शुर्य देव कस्य पृषी के पूत्र है शृष्टी मैं अंधकार होने और भगवान सीव के प्रहार के बारे में कस्य पृषी को जब पता चला तो विक्रोधीथ हो गए उन्होंने भगवान सीव को पुत्र की दसा पर दुखी होने का स्राप दिया कहा जाता है कि इस स्राप के वज़े से ही भगवान सीव ने गरेश जी का सिरकाता था दूसरी तरह जब सीव जी का क्रोद सांथ हुआ तो उन्होंने देखा कि स्रिष्टी अंधिकार मैं है तब उन्होंने शुर्यदेव को जीवन दान दिया शुर्यदेव की चेतना वापस आई तो उन्होंने पिता के स्राप की जानकारी हुई वे दुखी हो गए तब ब्रह्माजी ने उनको समझाया भगवान स्रियू ब्रह्माजी भगवान विश्लू उनके पिता कस्यप्रिशी ने आशिर भाद दिया फिर शुर्यदेव अपने रत पर सवाध होकर स्रिष्टी को प्रकास मय करने लगे ब्रह्माजी ने अशुर माली और सुमाली को कष्ट से मुक्ती के लिए शुर्य उपासना का महत्व समझाया दोनोंने बिधी बिधान से शुर्यदेव की पूजा की जिससे शुर्यदेव प्रशन हुए और उन दोनों को रोगों से मुक्त किया सनातन धर में शुर्यदेव प्रमुक्ष देवताओं में से एक है बैदिक काल से शुर्य भगवान की पूजा चली आ रही है माना जाता है कि जो भख्त सचे मन से शुर्यदेव की पूजा उपासना करते है उनकी सभी इच्छाएं शुर्यदेव अवश्य पूरी करते है शुर्यदेव एक ऐसे देवता है जिनके हम हर दिन साचाथ दर्सन करते है ऐसे में शुर्यदेव को रोजाना अर्ग देना लाबदायक माना गया है लेकिन रभीवार के दिन बिसीश रूप से शुर्यदेव को अर्ग देना चाहिए शुर्यदेव की पूजा करने से शुक्षम लिधी धन संपत्ती बनी रहती है और शुर्यदेव भक्तों को दुस्मनों से दूर रखते हैं मान्यताओं के अंसार रभीवार के दिन ब्रत रखने से तथा कथा का पाठ करने से भक्तों की सभी मनो कामनाएं पूरी होती हैं अगर आप भी रभीवार का ब्रत रख रहे हैं तो इस ब्रत पूजा बिधी को अवश्य सुने रभीवार के दिन असनान करके भक्तों को साफ कपड़े पहन लेना चाहिए फिर सुर्य देव को अस्मरण करके ब्रत का संकल्प लेना चाहिए संकल्प लेनी के बाद मंदिर में भग्वान सुर्य की मूर्ती की अस्थापना करनी चाहिए इसके बाद भग्वान सुर्य को अश्नान करवाएं और उन्हीं सुगंध पुश्प अर्पित करें इसके बाद कथा का पाठ करें और धूब दीब के साथ शुर्यदेव की आरती करें एक तांबी की कलस में जलने और उसमें फूल और चावल डाल दें इतना करने के बाद शुर्यदेव के मंत्रों का उच्चारण करें और शुर्यदेव को जलर्पित करने के बाद भोजन ड्रहण करें अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और हमारे चैनल भक्ती गाथा को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ओल पर सेट करने ताकि आगे आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुच सके धन्यवाद